नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। हाल ही में हुए Asia Cup के लिए टीम इंडिया के ऐलान में sanju samson को बैकअप प्लेयर के तौर पर लिया गया। ऐसे में आज खुद को कैसे मोटिवेट रखेंगे, वह इस बात से कैसे डील करेंगे कि सूर्य कुमार यादव ने ओनन रिकॉर्ड खुद कहा है कि उनके ओडीआई में आंकड़े अच्छे नहीं हैं, और तिलक वर्मा जिन्होंने एक मैच भी नहीं खेले वह टीम में है। अगर केएल राहुल टीम का हिस्सा ना हुए तो ही sanju samson को मौका मिलेगा। तिलक वर्मा के लिए आयरलैंड सीरीज कुछ खास नहीं रही है, लेकिन वेस्टइंडीज में वह इतनी तबाही मचाकर आएगी, उन्हें Asia Cup के स्क्वाड में शामिल कर लिया गया। उनके बाएं हाथ का बल्लेबाज होना उनके लिए फायदेमंद साबित हुआ है। Asia Cup में भारत की राह आसान नहीं होगी, क्योंकि कल हुए अफगानिस्तान वर्सेस पाकिस्तान के मैच में पाकिस्तान की बॉलिंग देखकर हमारे को तो ऐसे धक धक हो रेला है। आज होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी में Shivam Dube पर नजर रहेगी। अभी तक हमने इंटरनेट पर पढ़ा था कि Shivam Dube हमको युवराज सिंह की याद दिलाते हैं, क्योंकि पिछले मैच में Shivam Dube ने लगाए दो छक्के, उनमें हमें युवराज सिंह की झलक दिख रही है। हमें लगता है कि Shivam Dube को Asia Cup के स्क्वाड में शामिल होना चाहिए था। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।